नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया के करीब दो लाख अनस्किल्ड Sponsorship jobs के बारे में। जी हाँ, ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने जो है साफ साफ कह दिया है कि 2023 की शुरुआत से 2024 के अंत तक जो है उनको 2 लाख Sponsorship jobs देनी पड़ेंगी फॉरेन वर्कर्स को, और वो सारी अनस्किल्ड कैटेगरी में होंगी दोस्तों। ज्यादातर जॉब्स की डिमांड जो है वो फार्मिंग सेक्टर में है, एग्रीकल्चर सेक्टर में है दोस्तों, जिसमें आपको जो है फ्रूट पिकिंग वगैरह करने का मौका मिलता है, डेयरी फार्मिंग वगैरह करने का मौका मिलता है दोस्तों, और वेजिटेबल पिकिंग पैकिंग वगैरह करने का मौका मिलता है। ठीक है, इस सेक्टर में जो है आपको किसी एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं होती है दोस्तों, ना ही आपको ज्यादा अंग्रेजी की जरूरत होती है, कोई आपको आईएल्ट्स नहीं देना होता है दोस्तों, कोई इंग्लिश टेस्ट नहीं देना होता है, साथ ही कोई एज लिमिट नहीं है। अगर सैलरी की बात करी जाए तो 20 से 30 ऑस्ट्रेलियन डॉलर आप पर घंटे के कमा सकते हैं दोस्तों। तो इस हिसाब से अगर आप पूरे महीने काम करते हैं तो 3 से 3.5 लाख रुपए आप इजिली कमा सकते हैं बिना ओवर टाइम किए। और अगर आप ओवर टाइम करते हैं तो आप आराम से 5 लाख रुपए तक कमा सकते हैं महीने के दोस्तों। 50 लाख रुपए तक की सैलरी हो सकती है आपकी सालाना, और इजीली आपको ये जॉब्स भी मिल सकती हैं। अभी Sponsorship मिल रही है दोस्तों, हर आ, मतलब सेक्टर में लोगों को जॉब मिल रही है। ज्यादातर जॉब्स जो है इसी सेक्टर में मिल रही है दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया के डेयरी फार्मिंग या फिर फ्रूट फार्मिंग वगैरह सेक्टर में। अगर आप भी ऑस्ट्रेलिया में हॉर्टिकल्चर, विटीकल्चर करने के लिए जाना चाहते हैं दोस्तों, स्ट्रॉबेरी पिकिंग करना चाहते हैं, एप्पल पिकिंग करना चाहते हैं, चेरी पिकिंग करना चाहते हैं, तो मैं आपको आज की इस वीडियो में तरीका बताने वाला हूं, आपको किस तरीके से अपने लिए Sponsorship jobs ढूंढनी है वो बताने वाला हूं दोस्तों, और किस तरीके से उन जॉब्स के लिए अप्लाई करना है वो बताने वाला हूं। आपको ऐसी रद्दी वेबसाइट्स पर नहीं लेके जाऊंगा दोस्तों, आपको जो है ऑस्ट्रेलिया की टॉप वेबसाइट्स पे लेके जाऊंगा और सही से अप्लाई करने का तरीका बताऊंगा, और वो भी मोबाइल स्क्रीन पर। आपको इधर उधर कहीं जाने की जरूरत नहीं है, किसी कैफे में नहीं जाना है दोस्तों, किसी को एक रुपए नहीं देना है, ना ही आपके पास लैपटॉप की जरूरत है दोस्तों। आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर अपने आप अप्लाई कर सकते हैं, अपने पैसे बचा सकते हैं। आपको बस जरूरत पड़ेगी सिर्फ एक चीज की, वो है ऑस्ट्रेलियन फॉर्मेट का सीवी और cover letter. वो आपके पास है, बहुत अच्छी बात है दोस्तों, नहीं है तो हमसे बनवा लीजिए और उसके बाद जो है प्रोसेस को चालू कर लीजिए। ठीक है, इस वक्त जो है दोस्तों आपको ना सिर्फ फार्मिंग सेक्टर में बल्कि अलग अलग जो सेक्टर्स हैं उनमें भी जॉब देखने को मिलेंगी दोस्तों। आपको किचन रिलेटेड जॉब्स देखने को मिलेंगे, किचन हेल्पर वगैरह की जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों, जो कुक वगैरह होते हैं, शेफ दे पार्टी होते हैं दोस्तों, उनकी जॉब्स अवेलेबल है, क्लीनर वगैरह की जॉब अवेलेबल है, हाउस कीपर्स की जॉब अवेलेबल है, ड्राइवर्स की जॉब अवेलेबल है दोस्तों। साथ ही कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जो है स्टील फिक्सर्स की जॉब अवेलेबल है, वेब फैब्रिकेटर्स, वेल्डर्स की जॉब अवेलेबल है, साइट क्लीनर्स की जरूरत है जो और कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं लेबर वगैरह की जरूरत है दोस्तों, इलेक्ट्रीशियन, फोरमैन और मेंटेनेंस टेक्नीशियन, इतनी सारी जॉब्स आपको देखने को मिल जाएगी। और इन सभी जॉब्स के लिए अप्लाई करना है आपको ऑस्ट्रेलिया की वेबसाइट्स पर जाकर के आराम से आप कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आपको डायरेक्ट जॉब नहीं मिल रही है तो अभी इस वक्त जो है आप ऑस्ट्रेलिया का टूरिस्ट वीजा या फिर विजिट वीजा भी ले सकते हैं दोस्तों, और इजीली ऑस्ट्रेलिया पहुंच करके उसको कन्वर्ट करवा सकते हैं स्टडी वीजा में, और साथ साथ वहां रहते हुए काम कर सकते हैं। आपको बस एक छोटे से कोर्स में एडमिशन लेना होता है दोस्तों, ये एक ऑल्टरनेट ऑप्शन है। लेकिन अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हैं और मेहनत से अप्लाई करते हैं दोस्तों, कंसिस्टेंसी बना के रखते हैं, सही जगह पे सही डॉक्यूमेंट्स के साथ अप्लाई करते हैं, तो आपको इस टूरिस्ट वीजा वाले चक्कर में नहीं पड़ना पड़ेगा। आपको इंडिया में आपके घर में बैठे हुए जॉब मिल जाएगी दोस्तों। तरीका बहुत ही आसान है, तरीका आना चाहिए और वो तरीका मैं पिछले कई सालों से बताते हुए आ रहा हूं दोस्तों। अगर आपने पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए हैं तो मैं बस आपको इतना ही बोलूंगा कि वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा। चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, ताकि आप तक यूं ही हमेशा इन्फॉर्मेशन पहुंचती रहे और आप भी अपना इंडिया से बाहर जाने का सपना पूरा कर सके दोस्तों। खैर, अभी बहुत सारी बातें हो गई हैं, मैं जो है आपको डायरेक्ट अभी वेबसाइट पे लेके चलता हूं और अप्लाई करने का तरीका बताता हूं, जॉब्स किस तरीके से ढूंढनी है दोस्तों वो बताता हूं, उसके बाद करेंगे बाकी की बातें। तो चलिए चलते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, इस वक्त मैं आपको सीक की वेबसाइट पे लेके आया हूँ। सीक जो कि Australia की टॉप वेबसाइट है। यहाँ से आप जो है अपने लिए बहुत सारी जॉब्स के लिए सर्च कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर शुरुआत में आपको वाट का एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें आपको अपनी जॉब प्रेफरेंस डालनी होती है दोस्तों। आप अपने पसंद के जॉब टाइटल को डालिए यहाँ पर और फिर वही जॉब टाइटल से रिलेटेड जो है जॉब्स आ जाएंगी आपके सामने, ठीक है। क्लासिफिकेशन में आप क्लासिफिकेशन सेट, सेट कर सकते हैं कि कौन से सेक्टर में आपको जॉब चाहिए, इंडस्ट्री, डिपार्टमेंट वगैरह सेट कर सकते हैं और उसके बाद जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम फार्मिंग की बात करें दोस्तों, तो फार्मिंग में इस वक्त आपको बहुत सारी जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। आप इस पर सिलेक्ट करके और सीक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं दोस्तों। जैसे ही आप सीक वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जो है कुछ जॉब्स आ जाएंगी। आप देख सकते हैं फार्म हैंड की जॉब अवेलेबल है, जो कि मतलब हाथ वाथ बटा सकते हैं दोस्तों। फ्लावर पिकर पैकर की जॉब अवेलेबल है, आप खुद देख सकते हैं दोस्तों। पेट बोर्डिंग एनिमल अटेंडेंट की जॉब अवेलेबल है, जो देखभाल वगैरह कर सकते हैं। डॉगी केयर असिस्टेंट जो कुत्ते की देखभाल कर सकते हैं। Animal attendant, farm hand with livestock focus, जो भेड़ बकरियों को मतलब अच्छे तरीके से संभाल सकते हैं दोस्तों, उनकी ज़रूरत है। ऐसी जॉब्स आपको देखने को मिल जाएंगी बहुत सारी। Animal care officer, animal care officer, उसके बाद नीचे dog day care team member, उसके बाद एनिमल अटेंडेंट, उसके बाद नीचे हेड कीपर, उसके बाद animal attendant, gardener, farm hand, ranger, उसके बाद रेंजर, रेंजर, उसके बाद यहाँ देख सकते हैं असिस्टेंट टू द मैनेजर, ठीक है। उसके बाद farm labourer, pet care professional, aquaculture farm hands, farm hand, behaviour trainer, उसके बाद नीचे की तरफ और भी आपको जॉब्स देखने को मिल जाएंगी अगर आप यहाँ पर अलग-अलग पेजेस पे जाते हैं तो, ठीक है। मैं आपको बता दूं दोस्तों कि जितनी भी जॉब्स आपके सामने आई हैं, ज़रूरी नहीं है कि हंड्रेड परसेंट जॉब्स जो है आपके लिए ही हैं। कुछ जॉब्स इसमें फॉरेन वर्कर्स के लिए हैं, कुछ जॉब इसमें लोकल लोगों के लिए हैं दोस्तों। तो आपको जो है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है जॉब की डिस्क्रिप्शन को पढ़ना है दोस्तों। यहाँ पर आप देख सकते हैं सैलरी नेगोशिएबल लिखा हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर कंपनी के बारे में बताया जा रहा है थोड़ा सा, अबाउट अस, ये आपको पढ़ लेना है दोस्तों। उसके बाद आपको काम क्या करना है वो आपको पढ़ लेना है दोस्तों। उसके बाद आपसे क्या क्या चीज़ें मांगी जा रही हैं वो आपको पढ़ लेना है। इसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है लाइव स्टॉक का, ठीक है। मोस्टली जॉब्स में जो है एक्सपीरियंस नहीं मांगा जाता है, लेकिन इसमें दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है क्योंकि जो काम है उसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत होगी दोस्तों, ठीक है। उसके बाद ऐसा अभी तक तो कहीं नहीं लिखा हुआ है कि आप में मतलब आपको जो है Australia का सिटीजन होना पड़ेगा या फिर Australia में होना पड़ेगा इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए। अगर ऐसा कहीं भी कुछ भी नहीं लिखा हुआ है दोस्तों तो आप इजीली जो है इस नीचे दिए गए ईमेल आईडी पे अपना सीवी और cover letter send कर सकते हैं। साफ साफ लिखा हुआ है, if this sounds like you please apply with a cover letter and resume via Seek और ईमेल। ठीक है, सीक के जरिए भी आप अपना अकाउंट बना सकते हो और उसके बाद जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। अदरवाइज यहाँ पर ईमेल आईडी जो दी जाती है दोस्तों उस पर क्लिक करके आप अपना सीवी और cover letter send कर सकते हो। बहुत ईजी सा प्रोसेस होता है दोस्तों। ना सिर्फ फार्मिंग की जॉब्स, जैसा कि मैंने आपको बताया था, बहुत अलग अलग सेक्टर्स में जॉब अवेलेबल है दोस्तों, और उनके लिए Visa Sponsorship भी आपको मिलेगी। अगर आप Visa Sponsorship दे, देखना चाहते हैं या फिर ओवरसीज़ कैंडिडेट्स वाली जॉब देखना चाहते हैं तो आपको जो कुछ कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा। जैसे अभी मैं Visa Sponsorship डाल लेता हूँ और सर्च कर लेता हूँ दोस्तों। यहाँ पर अभी हमारे सामने जो भी जॉब्स आएंगी, ज़रूरी नहीं है कि सबके लिए Visa Sponsorship मिल रही है, कुछ के लिए नहीं भी मिल रही होती है दोस्तों। यहाँ पर शेफ दे पार्टी की जॉब अवेलेबल है, chef de partie, administrative assistant, उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट्स असिस्टेंट, उसके बाद O S H C assistant coordinator, उसके बाद अर्ली चाइल्डहुड टीचर। इन सभी जॉब्स के लिए जो है आपको Sponsorship मिल सकती है दोस्तों। There is a chance, quite possibility ये है दोस्तों कि आपको इन सभी जॉब्स के लिए Sponsorship मिलेगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ भी है visa sponsorship opportunity for qualified child care educators and teachers, मतलब जो पढ़ा सकते हैं बच्चों वगैरह को उनके लिए भी जॉब्स अवेलेबल है दोस्तों। साथ ही उनको जो पैसा वगैरह दिया जा रहा है और रिलोकेशन खर्चा दिया जा रहा है, टिकट वगैरह सब कुछ दी जाएगी दोस्तों। वेन्यू मैनेजर की जॉब अवेलेबल है, आप देख सकते हैं लिखा हुआ है four eighty two visa available. ठीक है, यहाँ पर आपको वर्क Visa Sponsorship के साथ मिल रही है एसोसिएट डेंटिस्ट की जॉब अवेलेबल। ठीक है, तो डेंटिस्ट्री वगैरह आपने कर रखी है या हेल्थ केयर में रिलेटेड आपने काम कर रखा है दोस्तों, तो आपको बहुत सारी Visa Sponsorship jobs मिल सकती हैं। साथ ही मैं आपको एक और ऑप्शन दिखाता हूँ। यहाँ पर जैसे मैंने इस कीवर्ड को इस्तेमाल किया तो हमारे सामने बहुत सारी जॉब्स आई। यहाँ पर मैं आपको एक और कीवर्ड इस्तेमाल करके दिखाता हूँ दोस्तों, ओवरसीज़ कैंडिडेट्स। ठीक है, इतना आपको सर्च करना है और आपके सामने जो है ज़्यादातर ऐसी जॉब्स आएंगी जिसके लिए ओवरसीज़ कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। जैसे यहाँ इलेक्ट्रीशियन लिखा हुआ है, ठीक है, इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आएंगे, ऑस्टकॉर्प करके एग्जीक्यूटिव करके जो है कंपनी है दोस्तों, यहाँ पर सारी जानकारी लिखी गई है। ठीक है, कितनी सैलरी आपको मिल सकती है, देखिए इक्यावन पॉइंट पचास ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर आवर की सैलरी आपको मिल रही है दोस्तों। इस अगर हिसाब से आप कमाते हैं तो आप चार से पाँच लाख रुपए महीने का आराम से कमा सकते हैं विदाउट ओवर टाइम। ठीक है, यहाँ पर एक साल का एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है, कंस्ट्रक्शन वाइट कार्ड मांगा जा रहा है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है candidates must currently be situated in Australia, we are unable to take any overseas candidates. अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ तो ओवरसीज़ कैंडिडेट्स अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि देखो दोस्तों मैंने ओवरसीज़ कैंडिडेट सर्च किया था। ये चीज़ जब मैंने सर्च की थी ना, तो जिन जिन जॉब्स में इस दो वर्ड का इस्तेमाल किया गया होगा दोस्तों, वो सारी की सारी जॉब्स हमारे सामने आ जाएंगी। ठीक है, तो ये जॉब भी आ गई हमारे सामने। अब लेकिन इसमें लिखा है कि ये अप्लाई करने के लिए मना कर रहे हैं, तो फिर से हम एक बार दूसरी जॉब ओपन करेंगे। इस जॉब को ओपन किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं location hundred percent remote anywhere in Australia, no sponsorship and overseas candidates will be considered. दो जॉब्स लगातार हमको ऐसी मिली जिसमें हमें अप्लाई नहीं करना है दोस्तों। ठीक है, अभी मैं फिर से एक बार देख लेता हूँ, इसमें भी no overseas candidates, no overseas candidates. ठीक है, यहाँ पर देखो लिखा हुआ है in this role you will enjoy Working on late model vehicle utilising high performance parts, overseas candidates welcome. अब देखा आपने किस तरीके से दो तरीके के जॉब आती है दोस्तों हमारे सामने, एक जिसमें ओवरसीज़ कैंडिडेट्स अलाउड नहीं है, एक जिसमें ओवरसीज़ कैंडिडेट्स अलाउड हैं। तो ये होते हैं दोस्तों कीवर्ड्स इस्तेमाल करने के तरीके, ठीक है। अगर आप कीवर्ड इस्तेमाल करते हैं और सही तरीके से करते हैं और उसके बाद आप क्वालिफाई कर पाते हैं, एलिजिबल हो पाते हैं जॉब के लिए, तो आपको अप्लाई करने का मौका मिलता है दोस्तों, ठीक है। अप्लाई करने के लिए किसी भी जॉब को ओपन कीजिए, पढ़ लीजिए और फिर अप्लाई कर दीजिए। सिंपल सा तरीका होने वाला है दोस्तों। तो ये तो मैंने आपको सीक पे जॉब अप्लाई करने का, सर्च करने का तरीका बता दिया दोस्तों। आई होप कि आप समझ चुके होंगे दोस्तों कि किस तरीके से आपको जो है सीक पे अपने लिए Sponsorship jobs ढूंढनी है। अगर आप भी farm related jobs, construction related jobs या फिर स्टोर रिलेटेड जॉब्स ढूंढ रहे हैं तो आप इजीली जो है इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। इस वेबसाइट पे ऑलमोस्ट सारी की सारी जॉब्स अवेलेबल होती हैं दोस्तों, और इजीली आप जो है दोस्तों Australia के जॉब्स के लिए अप्लाई करके Australia जा सकते हैं। तो वेट करना छोड़िए, जल्दी से इस वेबसाइट पर आइए और अपने लिए एक जॉब ढूंढ लीजिए।
देखा दोस्तों कितनी सारी जॉब्स अवेलेबल है और किस तरीके से आप अपने लिए जो है Australia में जॉब ढूंढ सकते हैं। मैंने कंस्ट्रक्शन सेक्टर की जॉब दिखा दी दोस्तों, बाकी के कुछ सेक्टर्स की भी जॉब दिखा दी और डेयरी फार्मिंग या फिर फार्मिंग से रिलेटेड जॉब्स भी आपको दिखा दी हैं दोस्तों। आप इजीली इन जॉब्स के लिए अप्लाई करिए। अप्लाई करने का तरीका सिंपल तरीका मैं आपको बता देता हूँ। वेबसाइट पर जाइए, सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद अगर आपको कोई जॉब दिखती है आपसे रिलेटेबल, उस जॉब पे क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद जो है आपको उसके जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़नी है दोस्तों। जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ने के बाद आपको देखना है कि आप उनके स्किल्स और रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल कर पा रहे हैं कि नहीं, आप एलिजिबल हैं या नहीं। अगर आप एलिजिबल हैं तभी अप्लाई कीजिएगा दोस्तों, अगर एलिजिबल नहीं है तो अप्लाई मत कीजिएगा, आपको रिस्पॉन्स नहीं आएगा। साथ ही वहां पर डिफ्रेंशिएट कर लीजिएगा कि वो जॉब लोकल लोगों के लिए है या फॉरेन वर्कर्स के लिए है। अगर फॉरेन वर्कर्स के लिए है तभी अप्लाई कीजिएगा, अगर लोकल लोगों के लिए है या फिर आपसे वर्किंग राइट्स मांगे जा रहे हैं, अगर आपसे बोला जा रहा है कि आप सिटीजन होने चाहिए Australia के, तो अप्लाई मत कीजिएगा। यही सिंपल सा फंडा होता है दोस्तों। तो दोस्तों आई होप कि आप समझ चुके हैं जो भी मैंने आज की इस वीडियो में बताया है, और समझ चुके हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।